जैसे कि हमें पता है कि 26 मार्च 2022 को मध्य प्रदेश के समस्त प्रौढ़ शिक्षा केंद्रों पर असाक्षरों की परीक्षा होगी और परीक्षा के दौरान कुछ प्रपत्रों को भी भरना है। इनमें से एक प्रपत्र है नॉमिनल रोल, जिसमें सारी एंट्री अंग्रेजी में करना होगा। अब इसमें आप देखेंगे जो फॉर्मेट दिया है बहुत ही सामान्य सी जानकारियां इसमें फिल करना है, लेकिन कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जहां हमें कंफ्यूजन हो सकता है। जैसे जो लर्नर है, जो असाक्षर है, इनका अनुक्रमांक कैसे क्रिएट करें, इसके अतिरिक्त परीक्षा केंद्र क्रमांक हमें कैसे और क्या लिखना है, तो वो सारी जानकारी आज के वीडियो में हम देखेंगे। सबसे पहले फॉर्मेट में हम बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले दिया है सीरियल नंबर, यहाँ पर प्रिंटेड आपको सीरियल नंबर मिलेंगे। इसके बाद में नेम ऑफ लर्नर, जो असाक्षर है उनका नाम लिख देना है और इसमें सारी एंट्री अंग्रेजी में करना है। नाम लिख देने के पश्चात लर्नर के फादर्स या हस्बैंड का नाम आपको नेक्स्ट कॉलम में लिखना होगा और नेक्स्ट कॉलम में फिर मदर नेम। इसके बाद में हम देखेंगे कि एनरोलमेंट नंबर दिया गया है, इस कॉलम में हमें परीक्षार्थी का अनुक्रमांक लिखना है, एनरोलमेंट नंबर लिखना है। इसके लिए निर्देश इसमें दिए हैं U DISE code plus serial number of learner, अर्थात आपकी शाला का डाइस कोड और जो भी असाक्षर है उसका सीरियल नंबर। यहाँ पर जो भी एंट्री करेंगे आप, तो पहले नंबर पर जिसकी एंट्री किया तो इस पहले नंबर सीरियल का आपको लास्ट में एंट्री कर देना है। फॉर एग्जांपल हम लेते हैं कि सबसे पहले तो DISE code, U DISE code जो है हमारी शाला का, जो कि 11 अंकों का होता है, तो अनुक्रमांक लिखने के लिए आप लिख सकते हैं, जैसे एक एग्जाम्पल के लिए लेते हैं हम two three four three zero nine one zero seven zero nine और इसके बाद में सीरियल नंबर, तो सीरियल नंबर आप 3 डिजिट में लिख सकते हैं, 001 या 002 या 003। तो सबसे पहले आपको अपनी शाला का यू डाइस कोड लिखना है और इसके बाद में 3 डिजिट में लर्नर का सीरियल नंबर लिख देना है। तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से जो लर्नर है, जो असाक्षर है, उनका अनुक्रमांक क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद में एंट्री हम देखेंगे नेक्स्ट कॉलम में है मैरिड यस या नो, यदि शादीशुदा है तो यस और नहीं है तो नो। इसके बाद में एज, जो भी लर्नर है, जो असाक्षर है, उनकी आयु कितनी है वो लिख देना है और फिर जेंडर। इसमें आप देखेंगे कि बहुत ही सामान्य सी जानकारी है। इसके बाद में मोबाइल नंबर, जो लर्नर है उनका मोबाइल नंबर और आधार नंबर। फिर कैटेगरी आपको लिखना है S C, S T, O B C, general और फिर मार्क्स। यहाँ पर आप देखेंगे कि 3 पार्ट में एग्जाम होना है उनके और तीनों पार्टों में कितने मार्क्स इन्हें प्राप्त हुए हैं वो लिखना है और टोटल भी यहाँ पर करना होगा आउट ऑफ 150 में। और टोटल कर देने के उपरांत इसकी ग्रेडिंग करना है। अब ग्रेडिंग के लिए आप देखेंगे कि इसमें निर्देश आपको मिल जाएंगे। जैसे हम बात करें यदि 60% से अधिक है तब ए ग्रेड लिखें, 40 से 60 तब बी ग्रेड लिखें और 40 से कम है तब आपको सी ग्रेड लिखना है। तो इस प्रकार से ग्रेडिंग आप इसमें कर सकते हैं। इसके बाद इसमें नेक्स्ट कॉलम जो है वो है रिजल्ट का। यदि जो परीक्षार्थी है उन्हें ए ग्रेड या बी ग्रेड प्राप्त हुआ है तब आपको यहाँ पर पास लिखना है और यहाँ पर निर्देश दिया है कि यदि सी ग्रेड प्राप्त हुआ है तब फेल लिखना है। तो इस प्रकार से इस प्रपत्र को हम बहुत ही आसानी से फिल कर सकते हैं। इसमें ध्यान रखना है, सबसे पहले अनुक्रमांक जो है इसमें हमें प्रॉब्लम हो सकती है, तो अनुक्रमांक के लिए हमें अपनी शाला का डाइस कोड लिखना है और लर्नर का सीरियल नंबर लिखना है। सीरियल नंबर आप थ्री डिजिट में लिख सकते हैं। और केंद्र की यदि क्रमांक की बात करें तो केंद्र का क्रमांक जैसे एग्जाम्पल के लिए लेते हैं कि एक ग्राम या बसाहट है और उस बसाहट में या ग्राम में दो केंद्र बने हुए हैं, तब जो भी नोडल हैं वहाँ के, उनके द्वारा केंद्र क्रमांक अलाट कर दिया जाएगा। तो 001 और 002 यदि दो केंद्र हैं तो 001 और 002, और यदि एक ही केंद्र है एक ग्राम में या बसाहट में, तब केंद्र क्रमांक 001 आप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अनुक्रमांक और परीक्षा केंद्र क्रमांक हम बहुत ही आसानी से इसमें क्रिएट कर सकते हैं। ये थी प्रौढ़ शिक्षा केंद्र परीक्षा संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।